जय हिंद पूर्व सैनिक भाइयों। भाइयों, आज मैं इस वीडियो के अंदर पिछले 40 साल पुरानी इस विसंगति को लेकर के बात करूंगा, या यूं बताऊं कि पिछले 40 सालों से जो हमारे पूर्व सैनिक भाइयों के साथ जो विसंगति हुई है, अब विसंगति कहूं, धोखा कहूं, गद्दारी कहूं, क्योंकि अगर सिर्फ विसंगति कहूंगा तो गलत होगा, क्योंकि विसंगति का मतलब है गलती, और गलती का सुधार होता है। लेकिन हमारे सैनिक भाई पिछले 40 वर्षों से इस समस्या को झेल रहे हैं। हां, हालांकि इसकी लड़ाई भी लड़ी जा रही है, सरकार पिछले 40 सालों से आ रही है, जा रही है, हर 5 साल के बाद सरकार बदल जाती है, लेकिन कोई भी सरकार ने सैनिकों के लिए नहीं सोचा। लेकिन जब भी किसी ने अपनी सरकार बनानी होती है तो सभी को सैनिक याद आ जाते हैं, और उस समय तो नेताजी को सैनिकों की समस्या भी याद आ जाती है, परंतु बाद में, बाद में वही ढाके तीन पात। बाद में ये नेताजी मंत्री जी सरकार में आने के बाद सब भूल जाते हैं, और फिर होता है हम सैनिकों की विसंगति की लड़ाई, जैसे OROP, OROP2, MSP, disability pension, विधवा पेंशन आदि तमाम तरह की जो हमारे साथ विसंगतियां, उसको हमारे कुछ संगठन लड़ते रहते हैं। उसके बावजूद भी हमें हमारा हक नहीं मिलता। सोचा है क्यों? क्योंकि हमें पहले मुगलों ने बांट के रखा, फिर अंग्रेजों ने बांट के रखा, और उसी तरह अब इन राजनीतिक पार्टियों ने बांट के रख रखा है। साथियों, जब तक सभी संगठन एक मंच पर नहीं आएंगे तब तक कुछ मिलने वाला नहीं है। अब जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूं वो किसी एक संगठन की नहीं है, बल्कि देश के सभी छोटे बड़े संगठनों के लिए है। अभी मेरे पास वेटरन वीर बहादुर सिंह, जो अध्यक्ष हैं संयुक्त मोर्चे के, पूर्व सैनिक संयुक्त राष्ट्रीय संयोजक की ओर से एक निमंत्रण पत्र निकाला है और वो मुझे मिला है, जो कि सभी पूर्व सैनिक संगठनों के लिए है, वो मुझे मिला है। और वो मैं आपको इस वीडियो में पूरी बात बताऊंगा कि उस निमंत्रण पत्र में क्या लिखा है। निमंत्रण पत्र में लिखा है कि एक ये निमंत्रण पत्र है जिसकी दिनांक है, निमंत्रण पत्र है पूर्व सभी पूर्व सैनिक संगठनों के लिए, जो कि 8 अक्टूबर 2023 को होगा, दिल्ली में होगा, कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में। और ये सभी पूर्व सैनिकों संगठनों के लिए, किसी एक के लिए नहीं है। हाल ही में HCO, JCO, NCO, OR के द्वारा 6 अगस्त 2023 और 17 सितंबर को रामलीला मैदान दिल्ली और हुड्डा मैदान रेवाड़ी में एक प्रभावशाली राष्ट्रीय स्तर की रैली का आयोजन किया गया था।
आप सबने शपथ भी ली थी कि संघर्ष जब तक जारी रहेगा जब तक निचले तबके खिलाफ सभी प्रकार के भेदभाव, फिर चाहे वो आर्थिक हो या सामाजिक हो, समाप्त नहीं हो जाते। 8 अक्टूबर 2023 को कॉन्स्टिट्यूशन क्लब नई दिल्ली में सभी संगठनों की, एक की नहीं है, मैं फिर बता दूं, सभी संगठनों को यह मैसेज है कि सभी संगठनों की एक बैठक आयोजित होने जा रही है। घिटोरनी मेट्रो स्टेशन के पास एक बैंकेट हॉल को वैकल्पिक स्थान के लिए आरक्षित किया गया है। इस बैठक में भारत के सभी संगठनों को शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है। इस पोस्ट को, जो वीडियो मैं आपको बता रहा हूं, इस पोस्ट वीडियो को भी या इस पोस्ट को निमंत्रण पत्र ही समझें। सभी संगठनों के अध्यक्षों, सचिवों अथवा संगठनों द्वारा नामित पदाधिकारियों से भाग लेने का हाथ जोड़कर नम्र निवेदन है या अनुरोध है। मैंने फिर बता दूं आपको, ये दिया है वेटन वीर बहादुर सिंह, जो कि अध्यक्ष हैं संयुक्त मोर्चा भूतपूर्व सैनिक के। साथियों समझो, कब तक हम लोग अपने मांग या अपना हक मांगते रहेंगे? हमें एक होना ही पड़ेगा। और जितने भी पूर्व सैनिकों के संगठन हैं, इनको भी एक मंच पे आना ही होगा। तब जाके अगर आपको आपका हक मिलता है तो गनीमत है, गनीमत। इतना आसान मत समझना। अगर एक होने के बाद आपको आपका हक मिल जाता है तो शुक्रिया मनाना भाई। सही लगा हो ना तो इस वीडियो को जितने भी पूर्व सैनिकों के संगठन हैं उसमें शेयर करना, और आप भी उनसे निवेदन करना कि जो ये मीटिंग रखी गई है इसमें सभी के सभी भागीदारी रखें और अपने अपने विचार जरूर दें। सबके विचारों की यहां पर सम्मान है, सभी संगठनों का सम्मान है। यहां पर आएं और सभी संगठन एक होकर के अपने साथ हुई विसंगति, धोखाधड़ी, गद्दारी का डटकर लड़ाई लड़ें, डटकर सामना करें। जय हिंद साथियों।